हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे हो। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय ashudhi shodhan। तो बच्चों, यहाँ पर एक चित्र है, आइए इस चित्र में क्या लिखा है पढ़ते हैं। पापा देखो, आकाश में तारे चमक रहे हैं। बेटा, वह आकाश नहीं आकाश होता है। ऊपर दिए गए चित्र में लड़के ने आकाश बोलकर गलत उच्चारण किया, जिस पर उसके पापा ने उसे समझाया कि आकाश गलत शब्द है, इसका सही उच्चारण आकाश होता है। शब्दों या वाक्यों को सही या शुद्ध करने की यही प्रक्रिया ashudhi shodhan कहलाती है। तो बच्चों, जब कोई शब्द अशुद्ध है यानी गलत है, उसको हम सही प्रकार से शुद्ध करके लिखते हैं, इसी को हम ashudhi shodhan कहते हैं। इसे भी समझें। वर्तनी लिखते या बोलते समय उनमें स्वर या मात्रा संबंधी अशुद्धि हो जाती है। वाक्यों में लिंग, सर्वनाम, क्रिया तथा पदक्रम संबंधी अशुद्धि हो जाती है। आइए जानते हैं शब्दों के कुछ सामान्य अशुद्धियां तथा उनके शुद्ध रूप। जैसे अशुद्ध शब्द है कृपा और उसका शुद्ध रूप यानी सही है कृपा। युद्ध, युद्ध। पुरस्कार, पुरस्कार। सकुल, स्कूल। पत्नी, पत्नी। रुपया, रुपया। धर्म, धर्म। झूठ, झूठ। अग्नि, अग्नि। बीमारी, बीमारी। बर्फ, बर्फ। अतिथि, अतिथि। आवाज, आवाज। कया, क्या। त्योहार, त्योहार। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य। स्टेशन, स्टेशन। मांस, मांस। बाजार, बाजार। दोष, दोष। उज्जवल, उज्जवल। तो बच्चों, शब्दों की कुछ सामान्य अशुद्धियां तथा उनके शब्द रूप पढ़ते हैं। जैसे अशुद्ध वाक्य है वो तो कल आएगा, इसका शुद्ध वाक्य है वह तो कल आएगा। चाय में कोई गिर गया है, चाय में कुछ गिर गया है। मेरे को वहां जाना है, मुझे वहां जाना है।
कल तुम्हारा पापा जी आए थे। कल तुम्हारे पापा जी आए थे। वह तेरे को पैसे नहीं देगा। वह तुझे पैसे नहीं देगा। वह जो पुस्तक है वह मेरा है। वह पुस्तक मेरी है। सेब को राम को काट कर खिलाओ। राम को सेब काट कर खिलाओ। यह हमारा वाला घर है। यह हमारा घर है। राम ने नई कपड़ा खरीदी। राम ने नया कपड़ा खरीदा। करण की माँ भारी दुखी है। करण की माँ बहुत दुखी है। तो बच्चों, ये थे कुछ अशुद्ध वाक्य और उनके शुद्ध रूप। आइए दोहराएँ। शब्दों या वाक्यों को सही या शुद्ध करने की प्रक्रिया ashudhi shodhan कहलाती है। वर्तनी या कोई शब्द लिखते समय उसमें स्वर या मात्रा संबंधी अशुद्धि हो जाती है। वाक्यों में लिंग, सर्वनाम, क्रिया तथा पदक्रम संबंधी अशुद्धि हो जाती। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।